मंदिर के महंत की पिटाई सेसी टीवी में कैड मुरादबाद के ठाना कटगर्ट शेथरिस्तित प्राचीन माता एवन शिम मंदिर के पुजारी के साथ कुछ लोगों द्वारा की गई मार्पीट की घटना का वीडियो सामने आने के बाद से पुलिस की कारे प्रणाली पर प्रशन चिन लग गया फीडित पुजारी के अनुसार इसकी शिकायत घटना के समय भी खाना पुलिस को दे भी थी घटना 19 अक्तूबर की है मारपेट की ये घटना मंदिर के बाहर लगी सीसी टीवी में कैड होने के बाद भी आरोपी खुले आ ही नहीं की और आरोपी खुले आम घूंते रहे मंदिरों से जुड़े पुजारियों और महंतों के उपर हो रहे है अत्याचार के घटनाओं में मुरादबाद का नाम भी जुड़ गया है मामला कटगर खाना इलाके के गुलाब बड़े स्थित माता मंदिर एवं शिव मंदिर के महंत मंगूलाल शर्मा के साथ विगत 19 अक्तूबर की शाम कुछ लोगों ने मंदिर से खीच कर जबरदस्त मारपीट की थी उनके उपर पुर्सी से भी जानलेवा हमला किया गया था ये पुरा वाक्या मंदिर के बाहर लगे CCTV में कैद हो गया था और आरोपियों क चेहरे भी साफ नजर आ रहे थे इस घटना में मंदिर के महंत को काफी चोट भी आई जिसका इलाज उन्होंने स्वयम करा लिया था पीडित महंत ने उसी समय पूरी वारदात की सुचना खाना पुलिस को दे दी थी लेकिन आरोपियों के खिलाप कोई ठोस कारवाही ना हो लेकिन अभी इस मामले में कुछ भी कहने को तयार नहीं है। कैसे वह सतर्ट शर्राथाथ साथ है कािसे yanे का थैए जोस के सौन के साहथ में अत्याचार तो हो रहा हैं जाने था इस प्सकांतर का तो हमारे नहीं होना कि मांदयों के नहीं थे थे इस अजयनिय होना 각र का नहीं होना किम्हों कर० पूरी 3 सब्सक्राइब कर दो कि एक सादू के साथ मार्पी के वीडियो के वाइरल हमें खबर दी जा लिया यह वीडियो पुराना 19 अक्टूबर का है इसमें पुजारी मंगुलान शर्मा का मदन सहीनी नामत व्यक्ति से ठेलो को लगाने के संब्द में वाद्विवाद मार जगड़ा हुआ था जिस संब्द में स्थाने पुलिस द्वारा नुरुदात्मा कारवई की गई है फूर्व में और इस घटना के संब्द में जो भी नहीं जबती है उजागर माते है उसके अधाफर वितिक पारवई पूर्ण करी जाएगी